Good morning I am from LOKMANYA TILAK SCHOOL students of class fourth. आज हम लोग हिंदी में पाठ ग्यारह शुरू करेंगे भाषा में, जिसका शीर्षक है काल। काल इन इंग्लिश वी से टेंसेस। हम जो भी कार्य करते हैं वह किसी न किसी समय पर पूरा होता है। कोई भी आप काम करिए, वो कभी शुरू हुआ होगा, कभी पूरा होता है, कभी वो चल रहा होता है। क्रिया के जिस रूप से हमें कार्य के होने का पता, होने के समय का पता चलता है, उसे काल कहा जाता है। उदाहरण के लिए दिए गए वाक्यों को पढ़िए। वह खेल रहा है, वह नहा चुका है, डॉक्टर आया था, हम घूमने जाएँगे, तमन्ना स्कूल जाएगी, विशाल पढ़ता है। इन वाक्यों से हमें क्रिया के होने का समय पता चलता है। काल के भेद, काइंड्स ऑफ टेंसेस। काल के तीन भेद होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल। ये काल के तीन भेद हैं। नंबर एक, वर्तमान काल, प्रेजेंट टेंस। क्रिया के जिस रूप से यह पता चलता है कि क्रिया वर्तमान काल में हो रही है तो उसे वर्तमान काल कहते हैं। वर्तमान काल मतलब क्रिया अभी हो रही है या है का प्रयोग होता है जिसमें, तो उसे वर्तमान काल कहते हैं। जैसे माली पानी को पौधे दे रहा है, किसान हल चला रहा है, वह गाना गा रहा है। वर्तमान काल के भी तीन भेद होते हैं। देखिए, काइंड्स ऑफ प्रेजेंट टेंस। वर्तमान काल के तीन भेद हैं, का सामान्य वर्तमान काल, अपूर्ण वर्तमान काल और संदिग्ध वर्तमान काल। सबसे पहले हम लोग सामान्य वर्तमान काल पढ़ेंगे, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। जो क्रिया सामान्य रूप से वर्तमान काल में होती है उसे सामान्य वर्तमान कहते हैं। जैसे वह पाठशाला जाता है, शगुन पत्र लिखती है, वह पढ़ती है, वह गाना गाता है। अब अपूर्ण वर्तमान काल, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस। क्रिया के जिस रूप से पता चले कि कार्य अभी पूरा नहीं हुआ तो उसे अपूर्ण वर्तमान काल कहते हैं। जैसे वह पत्र लिख रही है, बच्चा सो रहा है, वह नहीं नहा रहा है, पंखा चल रहा है। अभी काम हो रहा है, अभी पूरा नहीं हुआ। नंबर गा, संदिग्ध वर्तमान काल, प्रेजेंट डाउटफुल टेंस। वर्तमान काल की क्रिया के रूप होने या करने में जब संदेह पाया जाता है तो उसे संदिग्ध वर्तमान काल की क्रिया कहते हैं। जैसे वह गीत गाता होगा, मैं बाजार जाता होऊँगा। वह मेरा इंतज़ार करता होगा। अभी देखिए, अभी संदेह है, ठीक है, तो इसको संदिग्ध वर्तमान काल कहते हैं। अब भूतकाल, पास्ट टेंस, क्रिया के जिस रूप से कार्य के बीते हुए समय के पूर्ण होने का पता पाया जाए उसे भूतकाल कहा जाता है। जैसे उसने खाना खाया था, मैं स्कूल गया था। भूतकाल के भेद, काइंड्स ऑफ़ पास्ट टेंस, सामान्य भूतकाल, उसने पत्र लिखा, बच्चा स्कूल गए। इन वाक्यों से पता चलता है कार्य बीते हुए समय में पूर्ण हो गया था। ये क्रियाएँ सामान्य भूतकाल की क्रियाएँ हैं। आसन्न भूतकाल, रिसेंट पास्ट, माताजी बाज़ार गई हैं, विशाल आया है। इन वाक्यों से पता चलता है कि कार्य अभी अभी पूरा हुआ है, अतः ये आसन्न भूतकाल की क्रियाएँ हैं। पूर्ण भूतकाल, पास्ट परफेक्ट, वह स्कूल गया था, रेलगाड़ी स्टेशन से छूट चुकी थी। इन वाक्यों से पता चलता है कार्य भूतकाल में पूरा हो चुका है, अतः ये पूर्ण भूतकाल कहते हैं की क्रियाएँ हैं। अपूर्ण भूतकाल, पास्ट इम्पैक्ट इम्पैक्ट इम्फेक्ट, वह खाना खा खा रहा था, लड़के खेल रहे थे। इन वाक्यों में काम करने का पता तो चलता है, पर यह पता नहीं चलता कि कार्य कब समाप्त हुआ, अतः ये अपूर्ण भूतकाल कहलाते हैं। संदिग्ध भूतकाल, पास्ट डाउटफुल, वह बाज़ार गया होगा, वह स्कूल से आया होगा। इन वाक्यों में भू, इन भूतकाल हुए कार्य के बारे में संदेह प्रकट हो रहा है, इसलिए इसे संदिग्ध भूतकाल कहते हैं। हेतु हेतु मद भूतकाल, पास्ट कंडीशनल, यदि तुम मेहनत करते तो पास हो जाते। इस वाक्य से पता चलता है कि भूतकाल में होने वाली क्रिया किसी दूसरी क्रिया पर आधारित है, अतः हेतु हेतु मद भूतकाल की क्रिया है। भविष्य काल, क्रिया के जिस रूप से कार्य के आने वाले समय का, अभी कार्य का समय नहीं है, अभी आने वाले समय का समय में होना पाया या करना पाया जाए उसे भविष्य काल कहते हैं। जैसे आज वर्षा होगी, शायद वह आज जाएगा, मैं बाज़ार जाऊँगा, रोहित खाना खाएगा। ये सब भविष्य काल के शब्द हैं। भविष्य काल के भेद, काइंड्स ऑफ़ फ्यूचर टेंस। भविष्य काल के तीन भेद होते हैं।
का सामान्य भविष्य काल फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, प्रकाश कल जाएगा, मैं खाना खाऊँगा। इन वाक्यों में पता चलता है कार्य समान रूप से भविष्य काल अर्थात आने वाले समय में होगा, अतः ये सामान्यता भविष्य काल की क्रियाएँ हैं। अब संभाव्य भविष्य काल फ्यूचर डाउटफुल, वह आज आएगा, शायद आज वर्षा होगी। इन वाक्यों में कार्य के आने वाले समय के होने की संभावना व्यक्त की जाती है, अतः संभाव्य भविष्य काल की क्रियाएँ हैं। हेतु मत भविष्य काल फ्यूचर कंडीशनल, ठीक है, यदि वर्षा होगी तो फ़सल अच्छी होगी। इन वाक्यों से पता चलता है कि भविष्य काल में होने वाली क्रिया किसी दूसरी क्रिया पर आधारित है, अतः ये हेतु हेतु मत भविष्य काल की क्रियाएँ हैं। ध्यान देने योग्य बात इस बात में हम लोग ने क्या पढ़ा? काल क्रिया के समय को सूचित करता है। नंबर दो, काल के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं। नंबर तीन, वर्तमान काल के तीन, भूतकाल छह और भविष्य काल के तीन भेद होते हैं। ठीक है, अब काल के तीन भेद होते हैं, जिस बीते हुए समय पता चले उसे भूतकाल कहते हैं। भूतकाल के छह भेद होते हैं। क्रिया के जिस रूप वर्तमान में चल रही होती है उसे वर्तमान काल कहते हैं। ये देख लीजिए, निम्नलिखित वाक्य कौन से काल के हैं, लिखिए, लिख दिया गया है। ये इसके प्रश्न उत्तर हैं जिसे आपको अपनी कॉपी में उतारने हैं। ओके चिल्ड्रन, इसी के साथ आपका पाठ ग्यारह समाप्त होता है। Complete your work. Good day.